Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with previous question papers of B.Ed IPuniversity. 2019 में जो एग्ज़ाम हुआ था, नवंबर दिसंबर के जो बैच में जो एग्ज़ाम हुआ था उसके जो क्वेश्चन पेपर्स हैं लास्ट ईयर के, वो मैं आज फ़र्स्ट सेमेस्टर के शो करने वाली हूँ आपको। इसमें सबसे पहला पेपर है Critical understanding of ICT, यानी ICT सब्जेक्ट जो है हमारा उसका ये क्वेश्चन पेपर है, जिसके मार्क्स हैं मैक्सिमम मार्क्स 75 और इस पेपर का कोड है B.Ed 109, जिसमें सबसे पहले आपको फाइव questions आएंगे, पाँच पाँच नंबर के ही आएंगे ये questions, जिसके अंदर से आपको पाँच, इन सारे questions में से आपको पांच questions अटेम्प्ट करने होंगे। जैसा कि इसमें आप देख रहे हैं, निम्नलिखित में से किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, और ये कितने questions दे रखे हैं, नाइन questions हैं। नाइन में से आपको फाइव questions अटेम्प्ट करने हैं, जिस जो पाँच पाँच नंबर का हर क्वेश्चन रहेगा आपका, ट्वेंटी फाइव नंबर आपके यहाँ कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका रहेगा सेकंड क्वेश्चन, जिसके अंदर से आपको चॉइस मिलेगी। दो questions आएंगे, दो में से आपको एक अटेम्प्ट करना होगा, जिसका, जिसके मार्क्स हैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव, यानी साढ़े बारह नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा आपका। जैसा कि फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने बताया कि पांच क्वेश्चन पांच पांच नंबर के रहेंगे, इसके अंदर लगभग आपको ढाई से तीन पेजेस का एक आंसर लिखना होगा, जिसका आपका मिनिमम टू पेजेस या मैक्सिमम थ्री पेजेस का आंसर जाएगा आपका फाइव नंबर के क्वेश्चन में। और जो ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव यानी साढ़े बारह नंबर का क्वेश्चन है, इसको आपको कम से कम इसको एट या नाइन पेजेस में कंप्लीट करना होगा। आपको इसके हिसाब से सब पॉइंट्स इसके बनाने होंगे कि एक क्वेश्चन के अंदर आप कितने सब पॉइंट्स डालोगे। हर क्वेश्चन का आपको इंट्रो, फिर उसके टाइप्स, फिर इस तरीके से करके आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन रेडी करना है साढ़े बारह नंबर का लगभग। तो ये था आपका सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपका दो चॉइस मिलेगी आपको, उसमें से आपको एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे थर्ड क्वेश्चन, जिसके अंदर भी आपको दो चॉइस मिलेगी, उसमें से आपको एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा। ये भी आपका होगा साढ़े बारह नंबर का क्वेश्चन। ये भी उसी तरीके से एट या नाइन पेजेस में, या मैक्सिमम आप टेन तक ले जा सकते हैं, लेकिन आपको उसके अंदर एक्स्ट्रा शीट्स नहीं मिलेगी। फोर्टी एट पेजेस की आपको शीट मिलती है B.Ed में, IP university में, और आपको उतने ही शीट्स में सारा पूरा क्वेश्चन पेपर, पांचों के पांच क्वेश्चन आपको उसमें कवर करने होते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन में भी आपको दो क्वेश्चन दे रखे हैं, जिसके अंदर आपको एक क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है। ऐसे ही फोर्थ क्वेश्चन के अंदर, फोर्थ में भी आपको टू क्वेश्चन दिए हुए हैं, जिसमें आपको एक क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है। टू की चॉइस है, एक आपको अटैम्प्ट करना है इन दोनों में से कोई सा भी एक।
ऐसे ही लास्ट है आपका फिफ्थ क्वेश्चन, इसके अंदर भी आपको दो, दो questions मिलेंगे और इसमें से आपको एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा। ये भी आपका साढ़े बारह नंबर का होगा, यानी साढ़े बारह नंबर के आपके चार questions होंगे और उसके अंदर साढ़े बारह साढ़े बारह नंबर के आपके पाँच questions हो गए ये, और इस ये हो गए आपके टोटल फिफ्टी नंबर के questions. और ट्वेंटी फाइव नंबर का क्वेश्चन आपका फाइव फाइव नंबर्स में five question five multiply by five twenty five numbers के हो गए, तो आपके फिफ्टी प्लस ट्वेंटी फाइव यानी सेवेंटी फाइव नंबर का पूरा आपका ये क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन पेपर आएगा और ट्वेंटी फाइव नंबर आपके इंटरनल मार्क्स लिए जाएंगे। तो ये टोटल आपका हंड्रेड नंबर का एक पूरा सब्जेक्ट, पूरा क्वेश्चन तैयार हो जाता है। आज मैंने आपको बताया ICT के, ICT के क्वेश्चन के पेपर के बारे में, जो B.Ed फ़र्स्ट semester का है और उसका पेपर कोड है B.Ed one zero nine. Thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें।